दोस्तों नमस्कार जैम आता थे यूटूब चेनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वाहत बहुत बहुत अभी नुदर है और मैं अचरानी आज शुगर वाले भाई बहनों के लिए बहुत ही जब तस रेशिपी लेकर आई हूं आज हम बनाएंगे शुगर वाले भाई शाई भरता बनाने से पहले तमाम चुगर वाले भाई बहनों से विंती करते हूं कि यह मीं दोनों समय सेर जुलूर करें 45 मिट सुगए 45 मिट स्यामकू सेर करते समय हलका सकते चलें और अपने खान पान का विशेश दियान रखें सबसे पहले हम यह देखी एक बैंगन लें अच्छी से भून लिया है यह देखे लैसन लैसन को भी आप ऐसी ही गैस पर रखने के बाद भून सकते हैं यह देखे प्याज सारी समगरी ऐसे ही भून लेनी है यह देखे तीन प्याज तीन लैसन के दिखे गलते चार-पांच करे मिर्च लेंगे इनको भी आप ऐसे भून लेना भूनने के बाद यह सभी चीजे छील लेनी है यह दिखे यह मैं आपको इसलिए बता रही हूं यह मैंने भून के रखा है अगर हम भून कर दिखाएंगे तो काफी लंबा टेम लगता है आपका ज्यादा सम इसलिए मैंने इनको भून कर रखाएं अब इनको चील लेंगे चीलने के बाद इनको ग्रेंडर कर लेंगे अच्छे से ग्रेंडर हो चुके है अब मैं इसमें टालूंगे थोड़ा सर्सों का तेल डालने के पाद जैसे हमारा तेल गरम होता है अब डालेंगे जीरा और थोड़ी साबुत राएं अब हम इसमें डालेंगे पड़ा हल्दी कोड़ुत हल्दी कोड़ डालेंगे पाड़ अब हम इसमें यह तारा मिक्षर डाल दीगे कि अधिक तो कि अधिए सर्दी का पाद यहाँ मिक्सक जोग जग़ा है कि अधिए करेंगे नहाँ मिक्सकर दिए अपमेंगे पालेंगे झालेंगे झालेंगे कि अच्छी से मिक्स दालेंगे इसको अच्छी से चलाते रहे ना अधी मिक्स के जार में पड़ा पानी डालेंगे इसको भी इसमें डालेंगे अधी सिर्क दो मिन्ट के लिए पपाएंगे अभी देखें का इस पर देंगे इसको प्रोस्त देंगे यह देखें मारे शुगर वाले पाईबानी के लिए शाई बर्ता बिल्कुल तैयार है जबके खाने का स्वाद बढ़ाएगा आपको बिल्कुल बे नुक्सान नहीं देगा आप इसे किसी भी समय बेपी कर ओबर खा सकते हैं और यह बहुत ही आसानी से बन जाता है इसे बनान रेसीपी पसंद आयो लाइक सेर जुरू करें और हमारे चैनल पर बने रहें नहीं ने जानकारी पाते रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जूरू करें जैम आता दोस्तों